परमेश्वर के पुत्रों का मनुष्य की पुत्रियों से ब्याह और दानव। इन चार आयतों के विषय में हमारे कई दर्शक सवाल कर चुके हैं, लेकिन मैं इसको क्रम अनुसार ही समझाना चाहता था। मतलब पहले उत्पत्ति पाँच समझाना चाहता था, फिर उत्पत्ति छह। तो अब हम उत्पत्ति छह में पहुँच चुके हैं। तो इस क्लास में मैं पहली चार आयतों को ही समझाऊँगा, क्योंकि इनको समझाने में थोड़ा समय लगेगा। इन चार आयतों ने बाइबल के विद्वानों के बीच बहुत वाद विवाद उत्पन्न किया है, क्योंकि इन चार आयतों के कम से कम तीन व्याख्यान निकलते हैं, मतलब तीन अर्थ, थ्री डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस। तो सवाल यह है कि इनमें से कौन सा सही है, ये कैसे पता लगाएँ? तो उसका जवाब यह है कि हम उन तीनों व्याख्यानों के विषय में यहाँ चर्चा करेंगे और देखेंगे कि उनमें से कौन सा सबसे अधिक तर्कसंगत लगता है। तो मैं एक एक करके इन व्याख्यानों को समझाता हूँ और उनकी वैधता और अवैधता भी समझाऊँगा, मतलब वैलिडिटी एंड इनवैलिडिटी। मैं यहाँ यह भी स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि इस क्लास में मैं इन आयतों के विषय में कोई चित्र नहीं दिखाऊँगा, क्योंकि इन आयतों की कल्पना करके विश्व भर के कई चित्रकारों ने बहुत से रोमांचक चित्र बना दिए हैं, जिनमें ज्यादातर नग्नता और नंगापन दिखाया गया है, तो उनको दिखाना उतना उचित नहीं होगा। साथ में यह भी है कि वे सभी चित्र कल्पनाओं पर आधारित हैं, वास्तविकता पर नहीं। हाँ, हो सकता है कि मैं एकाध कोई दूसरा चित्र दिखा दूँ जो इस विषय से संबंध रखता हो। यहाँ पर मैं एक बात और स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि उत्पत्ति छह का जो मुख्य संदेश है वो इन पहली चार आयतों में नहीं है, बल्कि इनके बाद वाली आयतों में है। इसलिए ये चार आयतें इतनी भी महत्वपूर्ण नहीं है जितना लोग समझते हैं। इसलिए इनको उतना ही वजन देना चाहिए जितना आवश्यक हो, इससे ज्यादा नहीं, अन्यथा हम इस अध्याय के मुख्य संदेश से भटक जाएँगे। और मुख्य संदेश यह है कि पृथ्वी पर पाप बहुत बढ़ गया था, जिसकी वजह से परमेश्वर ने पृथ्वी पर जीवन नष्ट करने की सोची। तो आइए आयतें पढ़ते हैं। उत्पत्ति छह एक। फिर जब मनुष्य भूमि के ऊपर बहुत बढ़ने लगे और उनके बेटियाँ उत्पन्न हुई, तब परमेश्वर के पुत्रों ने मनुष्य की पुत्रियों को देखा कि वे सुंदर हैं, सो उन्होंने जिस जिस को चाहा उनसे ब्याह कर लिया। और यहोवा ने कहा, मेरा आत्मा मनुष्य से सदा यों विवाद न करता रहेगा, क्योंकि मनुष्य भी शरीर ही है, उसकी आयु 120 वर्ष की होगी। उन दिनों में पृथ्वी पर दानव रहते थे। और इसके पश्चात जब परमेश्वर के पुत्र मनुष्य की पुत्रियों के पास गए, तब उनके द्वारा जो संतान उत्पन्न हुए वे पुत्र शूरवीर होते थे, जिनकी कीर्ति प्राचीन काल से प्रचलित है।
तो इन आयतों के तीन व्याख्यान निकलते हैं, तीन अर्थ। पहले व्याख्यान के आधार पर परमेश्वर के पुत्र मतलब वे पुरुष जो परमेश्वर का भय मानते थे, और मनुष्य की पुत्रियाँ मतलब वे स्त्रियाँ जो परमेश्वर का भय नहीं मानती थी। इसीलिए यहाँ जो पद है, परमेश्वर के पुत्र और मनुष्य की पुत्रियाँ, इन पर विशेष ज़ोर देकर इनमें विरोधाभास जताया गया है कि ये दोनों अलग अलग है, कैटेगरी वाइज। कुछ विद्वानों का मानना है कि संभवतः यहाँ परमेश्वर के पुत्र का तात्पर्य शेत की पीढ़ियों के पुरुषों से है, क्योंकि शेत की पीढ़ियाँ परमेश्वर का भय मानती थी, और दूसरी ओर मनुष्य की पुत्रियों का तात्पर्य संभवतः कैन की पीढ़ियों की स्त्रियों से है, क्योंकि कैन की पीढ़ियाँ दुष्ट थी। तो इसको हम आगे समझेंगे कि यह तर्क किस हद तक सही है। दूसरे व्याख्यान के आधार पर परमेश्वर के पुत्र का मतलब स्वर्ग से गिराए गए उन स्वर्गदूतों से है जो दुष्ट आत्माएँ बन गई थी, और मनुष्य की पुत्रियाँ मतलब साधारण मानव स्त्रियाँ जो देखने में आकर्षक थी। तीसरे व्याख्यान के आधार पर परमेश्वर के पुत्र उनको कहा गया है जो उस समय के वीर योद्धा और शक्तिशाली शासक होते थे, जिनको दुष्ट स्वर्गदूत या तो असामान्य शक्ति देते थे या फिर उनके अंदर वास करके उन्हें नियंत्रित करते थे और उनमें काम वासना, हिंसा और शोहरत पाने की लालसा उत्पन्न करते थे, जिसकी वजह से वे अपनी शक्ति के बल पर मनचाही स्त्रियों से ब्याह कर लेते थे। तो आइए आप एक एक करके इन तीनों का विश्लेषण करते हैं। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे जुलाई के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी जुलाई का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माई अकाउंट में जुलाई के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएँ और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे।
इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।